नमस्कारम देवियों और सज्जनों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है। कल हमने पढ़ा था वास्तुकला या कला। आज हम पढ़ने जा रहे हैं प्राचीन बेबीलोन की सभ्यता। दजला और फरात नदियों के बीच जो भूभाग अर्थात दोआब है, उसे मेसोपोटामिया के नाम से पुकारा जाता था। आजकल यह क्षेत्र इराक कहलाता है। इस क्षेत्र में क्रमशः सुमेरिया, बेबीलोनियन, असीरिया आदि सभ्यताओं का विकास हुआ है। हम्मुराबी एमोराइट वंश का छठा शासक हम्मुराबी था। वह अपने युग का महान विजेता था, जिसने लगभग बयालीस वर्षों अर्थात 2123 से लेकर दो हज़ार इक्यासी ईस्वी पूर्व तक शासन किया। हम्मुराबी एक महान विजेता तथा बेबीलोनियन साम्राज्य का निर्माता था, परंतु वह केवल एक विजेता ही नहीं, अपितु वह एक योग्य शासक तथा कानून वेत्ता भी था। उसकी बहुमुखी प्रतिभा का परिचय हमें उसकी विधि संहिता से मिलता है। वह एक परिश्रमी, अनुशासन प्रिय एवं न्याय प्रिय शासक था। उसका अधिकांश समय प्रजा की भलाई के लिए व्यतीत होता था। उसने व्यापार, वाणिज्य तथा उद्योग धंधों के विकास की तरफ विशेष ध्यान दिया और इस संबंध में नए नए नियम बनाए। पशुपालन में अभिरुचि तो उसका स्वाभाविक गुण था, अतः उसने इस कार्य में भी रुचि ली। जो चित्र इस समय आपको अपनी आँखों के सामने दृष्टिगोचर हो रहा है, यह है विधि संहिता के शीर्ष भाग पर हम्मुराबी का उत्कीर्ण चित्र। राजनीतिक व्यवस्था, शासन व्यवस्था। हम्मुराबी के काल में राजा की शक्ति में काफी वृद्धि हुई तथा उसकी निरंकुशता तथा स्वेच्छाचारिता बढ़ने लगी, लेकिन राजा क्रूर व अन्यायी नहीं थे। राज्य की सहायता के लिए मंत्री परिषद होती थी। शासन को कई विभागों में बांटा गया तथा उन विभागों का दायित्व पृथक पृथक मंत्रियों का होता था। मंत्रियों की नियुक्ति तथा पदच्युति का अधिकार सम्राट को होता था। संपूर्ण साम्राज्य को शासन में सुविधा के लिए कई प्रांतों में बांटा गया तथा प्रांत की शासन व्यवस्था सामंतों को सौंपी जाती थी, जो सीधे राजा के प्रति उत्तरदायी होते थे। विधि संहिता। बेबीलोनियन की सर्वाधिक महत्वपूर्ण then उसकी विधि संहिता है। हम्मुराबी ने उस समय में प्रचलित नियमों का संग्रह करवाया तथा उन्हें सुविधाजनक बताते या बनाते हुए उसमें परिवर्तन करके एक विधान संहिता का निर्माण किया। इसको उसने आठ फीट ऊँचे एक पाषाण स्तंभ पर तीन हजार छह सौ पंक्तियों में उत्कीर्ण करवाया, जिसे बेबीलोन में मर्दुक के मंदिर ए सागिल में स्थापित किया गया। ध्यान रखने योग्य महत्वपूर्ण बात।
मिस्र में कदापि मंदिर था ही नहीं। यहाँ मंदिर शब्द का उपयोग सर्वथा अनुचित है। बाद में इसे एलम का शासक सूसा उठा ले गया। इस स्तंभ की खोज फ्रांसीसी विद्वान एन डी मॉर्गन ने की थी। हम्मुराबी की संहिता की भाषा सुमेरियन न होकर सेमेटिक है। इसमें कुल दो सौ पिचासी धाराएँ हैं, जो वैज्ञानिक ढंग से व्यक्तिगत संपत्ति, व्यापार और वाणिज्य, परिवार, अपराध और श्रम के अध्यायों में विभाजित है। इस संहिता की सबसे बड़ी विशेषता यह है कि इसके कानून पूर्णतः धर्मनिरपेक्ष है। न्याय तथा दंड व्यवस्था। हम्मुराबी ने कानूनों को नवीन परिस्थितियों के अनुकूल बनाने के लिए एक नई विधि संहिता बनाई। राजकीय न्यायालयों में न्यायाधीशों को स्वयं सम्राट नियुक्त करते थे तथा इन न्यायाधीशों को मनमानी करने से रोकने के लिए नगर के कुछ वयोवृद्ध व्यक्ति उनके साथ बैठाए जाते थे। निचले न्यायालयों के निर्णय के विरुद्ध उच्च न्यायालयों में अपील करने का अधिकार या व्यवस्था भी शुरू की गई। अंतिम अपील राजा के पास की जा सकती थी। दंड व्यवस्था की संहिता में जैसे को तैसा सिद्धांत का प्रावधान था। याद रखें, जैसे को तैसा सिद्धांत का प्रावधान था। अपराधी की जाँच पड़ताल के बाद सजा दी जाती थी। झूठी गवाही देने वालों को सख्त सजा दी जाती थी। अधिकांश अपराधों का निर्णय जल परीक्षा अथवा पवित्र शपथ से किया जाता था। सामाजिक व्यवस्था, सामाजिक संगठन, बेबीलोनियन समाज तीन प्रमुख वर्गों में विभाजित था। श्रीमंत अथवा उच्च वर्ग, मध्यम तथा निम्न अथवा दास वर्ग। उच्च वर्ग में जिसके सदस्य अविलंब कहलाते थे। उच्च पदाधिकारी, मंत्री, जमींदार और व्यापारियों आदि इस वर्गों में सम्मिलित थे। कौन कौन थे? उच्च पदाधिकारी, मंत्री, जमींदार और व्यापारी आदि इस वर्ग में सम्मिलित थे। यह वर्ग सुख सुविधा से संपन्न था। बेबीलोन मध्यम वर्ग के सदस्य थे जो मस्कैनम कहलाते थे। उच्च वर्ग के लोगों की तरह स्वतंत्र थे। इस वर्ग के व्यापारी, शिल्पी, बुद्धिजीवी तथा राज्य के कर्मचारी, किसान और मजदूर भी सम्मिलित थे। यह समूह दासों से कुछ ऊपर की स्थिति में था। तीसरा वर्ग दासों का था, जिन्हें वर्दू कहा जाता था। वे अपने स्वामी की संपत्ति समझे जाते थे। उन्हें दागने की प्रथा थी तथा उन्हें विशेष प्रकार की पोशाक पहननी पड़ती थी, लेकिन फिर भी उन्हें कानून का थोड़ा संरक्षण प्राप्त था।
पारिवारिक जीवन। बेबीलोनियन का पारिवारिक जीवन पितृसत्तात्मक था। समाज में परिवार के सदस्यों का पारस्परिक जीवन कानून द्वारा अनुशासित रहता था। परिवार में माता पिता को लगभग समान अधिकार प्राप्त थे। पिता परिवार का मुखिया होता था और परिवार के सभी सदस्यों पर उसका कठोर नियंत्रण रहता था। परिवार की संपत्ति पर लड़के लड़कियों का समान अधिकार माना जाता था। स्त्रियों की स्थिति। बेबीलोनियन समाज में स्त्रियों की स्थिति सम्मानजनक थी और उन्हें काफ़ी स्वतंत्रता प्राप्त थी। उसके पारिवारिक तथा अन्य अधिकार अनुमोदित थे। विवाह को कानूनी रूप देना आवश्यक माना जाता है था। उस समय भी विवाह को कानूनी रूप देना आवश्यक माना जाता था। विवाह से पूर्व एक अनुबंध पत्र लिखा जाता था। तलाक, पुनर्विवाह आदि के संबंध में स्त्रियों की परिस्थिति को देखकर निर्णय लिया जा सकता था या जाता भी था। ये तो प्रभु ही जाने, परंतु लिख रखा है, सही ही होगा। तलाक, पुनर्विवाह आदि के संबंध में स्त्रियों की परिस्थितियों को देखकर निर्णय लिया जाता था। तलाक की अवस्था में सभी को जीवन निर्वाह भत्ता मांगने का अधिकार था। स्त्रियों को व्यापार करने तथा राजकीय सेवा में जाने की भी अनुमति थी। साथ ही साथ स्त्रियों पर नियंत्रण भी पर्याप्त था। उन्हें पुरुषों के अधीन रहना पड़ता था। पुरुष एक से अधिक स्त्रियाँ रख सकता था। वह विचारणी स्त्री को प्राणदंड दिया जाता था। खान पान, रहन सहन। बेबीलोनियन लोगों का मुख्य भोजन अन्न, फल, दूध, मांस तथा मछली थी। खजूर की ताड़ी को शराब की भांति पिया जाता था। पुरुष कमर के नीचे लंबा वस्त्र पहनते थे। स्त्रियाँ ऊपर के अंगों को भी ढकती थी। कुरील लोग जरी का काम किए हुए वस्त्र पहनते थे। पुरुष सिर पर बाल रखते थे तथा दाढ़ी भी रखी जाती थी। स्त्रियाँ भी कई प्रकार के केश विन्यास करती थी। स्त्रियों को आभूषण अधिक पसंद थे। लोगों का मनोरंजन संगीत तथा नृत्य से होता था। लोग मशक, बांसुरी, तुरही, वीणा, ढोल, खंजरी आदि वाद्य यंत्रों का प्रयोग करते थे। धार्मिक जीवन। बेबीलोनियन के निवासी अनेक देवताओं में विश्वास रखते थे। उनके प्रमुख देवी देवता अन्न अर्थात आकाश, समश अर्थात सूर्य, सिन अर्थात चंद्रमा, बेल अर्थात पृथ्वी, जिसे भारत या सनातन धर्म में पृथ्वी माता के नाम से सम्मानित किया गया है। नीनंगल अर्थात चंद्रमा की पत्नी आदि थे। नए देवताओं में ईश्वर और मार्दुक प्रमुख थे। खेतों तथा नदियों के देवता पृथक थे। देवी पूजा भी प्रचलित थी। स्तर उनकी प्रमुख देवी थी। प्रारंभ में वे सृष्टि निर्मात्री के रूप में पूजी जाती, लेकिन बाद में वे प्रेम की देवी मानी गई। तामुज को वनस्पति का देवता माना जाता था। मार्दुक पहले कृषि का देवता था, लेकिन बाद में उन्हें तूफ़ान का देवता माना जाने लगा। बेबीलोनिया में अनेक मंदिर तथा मूर्तियाँ थी। लोग उनकी पूजा करते थे तथा तरह तरह का चढ़ावा चढ़ाया करते थे। देवी देवताओं की पूजा का काम पुजारी लोग करते थे। महत्वपूर्ण सूचना, मिश्र में पुजारी थे ही नहीं, इसलिए यहाँ पुजारी शब्द का प्रयोग करना तर्क संगत नहीं है। पुजारी लोग अर्थात पुजारी लोग समाज के उच्च वर्ग में थे। ये लोग सादा जीवन, न जीकर सुख भोग का जीवन व्यतीत करते थे, अर्थात जीते थे। मंदिरों में देवदासी प्रथा ने उन्हें आंशिक प्रतिभ्रष्ट किया। बेबीलोनिया के लोग अंधविश्वासी भी थे। वे भविष्यवाणियों में अधिक विश्वास रखते थे। वे भूत प्रेत, जादू टोना आदि में भी विश्वास रखते थे। बेबीलोनिया के लोग मृत्यु के बाद जीवन में विश्वास रखते थे, इसलिए वे कब्रों में शव के साथ भोजन और दैनिक जीवन की अन्य वस्तुएँ भी रखते थे। लोग मृतकों को दफनाने के अतिरिक्त अग्नि संस्कार भी करते थे। आर्थिक जीवन, कृषि। प्रत्येक सभ्यता की तरह बेबीलोन के लोगों की आजीविका का मुख्य स्रोत कृषि कार्य ही था। यहाँ की भूमि बहुत उर्वर थी। हेरोडोटस के अनुसार प्राचीन विश्व में बेबीलोनिया से बढ़कर उपजाऊ प्रदेश अन्य नहीं था। कृषि कार्य हल तथा बैल से किया जाता था। खेतों को बाढ़ से बचाने के लिए बाँध का निर्माण किया जाता था। हम्मुराबी के वंश के प्रत्येक शासक ने नई नहरें बनवाई तथा पुरानी नहरों का पुनः निर्माण करवाया या पुनर्निर्माण करवाया। जहाँ पर नहरों की सतह खेतों की सतह से नीची होती थी, वहाँ पानी ऊपर चढ़ाने के लिए सिंचाई कल का उपयोग होता था। बेबीलोनिया के निवासी खाद्यान्नों के अतिरिक्त खजूर, जैतून तथा अंगूर की पैदावार को महत्व देते थे। भूमि अधिकांशतः राजा, मंदिर, सामंतों तथा धनी व्यापारियों तथा सामूहिक रूप से कबीलों के अधिकार में थी। भूमि की को उपज के लिए पट्टे पर दिया जाता था। किसानों को कुल पैदावार का एक तिहाई या आधा भाग राज्य को कर के रूप में देना होता था। हम्मुराबी ने ज़मीन बेचने के कठोर नियम बनवाए। उसने नई भूमि पर खेती करने के लिए लोगों को प्रोत्साहित किया। कृषि को नुकसान पहुँचाने वालों को दंड का प्रावधान था। अकाल तथा प्राकृतिक नुकसान होने पर कर माफ़ कर दिया जाता था। कृषि को प्रोत्साहन देने के लिए राज्य मुआवजा भी देता था। पशुपालन। बेबीलोनियनों की राष्ट्रीय आय का दूसरा प्रमुख स्रोत पशुपालन था। बड़ी संख्या में पशु पाले जाते थे तथा पशुओं पर कर लगाया जाता था। गाय, बैल, भैंस, भेड़, बकरी, सुअर, गधे, खच्चर आदि अधिक पाले जाते थे। शासक वर्ग तथा सम्राट भी बड़ी संख्या में पशुपालन करते थे। राजकीय पशुओं की देखभाल के लिए जिलों तथा शहरों में शाही चरवाहे नियुक्त किए जाते थे। बेईमान कृषकों तथा चरवाहों को विधि संहिता के अनुसार कठोर दंड दिया जाता था। उद्योग धंधे। बेबीलोनियनों को अपने पशुओं से उद्योग धंधों के लिए काफी मात्रा में ऊन, बाल और चमड़ा इत्यादि प्राप्त हो जाते थे। इसके अतिरिक्त सूत काटना, कपड़े बनाना, मिट्टी के बर्तन एवं मूर्तियां बनाना, धातुओं के अस्त्र शस्त्र, आभूषण, लकड़ी की वस्तुएं बनाना आदि उद्योग प्रचलित थे। व्यापार वाणिज्य। बेबीलोनियन लोग अधिकांशतः विलासिता की वस्तुएं, इमारती लकड़ी, सीसा, कांसा, तांबा, सोना, चांदी का आयात करते थे। खाद्यान्न, अस्त्र शस्त्र, धातु औजार, आभूषण, मूर्तियों का निर्यात किया जाता था। व्यापारिक संबंध दूरस्थ सिंधु प्रदेश अर्थात भारत, जो उस समय या पुराने समय में अखंड भारत के नाम से प्रचलित था, तथा निकटवर्ती एलम के साथ बहुत प्राचीन काल से चलते आ रहे थे। विदेशी व्यापार का कार्य व्यापारिक काफिलों द्वारा होता था। माल ढोने का कार्य ऊंटों तथा गधों द्वारा करवाया जाता था। जहां जल यातायात की सुविधा उपलब्ध थी, वहां नौकाओं का उपयोग किया जाता था। नौकाओं अर्थात नाव। बेबीलोन में अभी तक मुद्रा प्रणाली का जन्म नहीं हुआ था। व्यापार वस्तु विनिमय या धातु विनिमय के द्वारा होता था। व्यापारिक सौदे लेखबद्ध किए जाते थे। बिल, रसीद आदि का प्रचलन भी शुरू हो गया था। समाज में व्यापारिक संघों का विकास भी हो चुका था। महत्वपूर्ण सूचना, सबसे पहले एक बात बताना चाहूंगा मैं आपको। भारत जो आज आप अपने नक्शे में देखते हो, अपनी पुस्तकों के अंदर, वैसा कदापि नहीं था। ये भारत पहले एक अखंड भारत के रूप में था। इसमें आज का पाकिस्तान, अफगानिस्तान, नेपाल, म्यांमार और भी बहुत सारे देश इसी में सम्मिलित थे। कला हम कल पढ़ेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।
पुनर्दर्शनाय जय महाकाली।
पुनर्दर्शनाय जय महाकाली।